फुसा बायो डिकंपोजर एक माइक्रोबिल कुंसोर्शियम है, पिछले 5-6 साल से इस पर शोध हो रहा था वो दवाई मारने के बाद में ये कबाड कमजोर हो गया कैपसूल्स एक हेक्टर के पराली को गलाने के लिए सफिशेंट है तो कममाइन से जब करते था तो करीमन दो फूट, डाई फूट का वो उसका वेश्ट रह जाता था तो या तो उसका कोई खरिदे या उसका हम क्या करें, हमार पास कोई विकल्प नहीं था ताली को बहुत अच्छी तरह से डिकंपोज करता है ये जो गोर्मिंट ना भी इसको देगी तो मोल इसको किसान लेके लगाएगा उसको बाद जिड़ा उसका नाड है उसनों लेके काफी चिंता कसानाच भी बढ़ी रिंदी है और परशाचन से भी बढ़ी रिंदी है पिछे तक कई किसानाच भी दर्ज होए जना ने अगालाई है क्योंकि गौर्मिंट वालों अगलां ते मनाही है पर कितना किते उससे कोई मुकमल हाल नहीं मिलदा जिसका किसान मजबूरी ते विच उननों आगलाउनी पैंदी है नाड नों ते जिसकार के जड़ा काफी प परिशाशन वालों पंजाब ते हरेना नों इस दा जुम्मे वार दस्या जान दा है पर आज जे कितना किते आप गल करिए ते इस दिली वालों एक पैल किती गई है बायो डी कंपोजर ना था एक केमिकल रसाइन जिड़ा उनने तियार किता है जिस दा शड़का हूगा खे दे वेच्ची गाड़ जोगो पंदरा दो वीजना दे वेच्चे उन्हों एक साब दा खाद दा काम करूगा एक हैना अर्बिन केजरी वाल दा पूस्चा इंसिटूट वल्लों हे पैल किती गई है पराली नों लेके एक बड़ी समस्या जड़ी साड़े पंजाब ते हरेया दिया है जिवींदारां दिया है जिसनों लेके बड़ी है मेंगे मेंगे मशीना उनों लेनीयां पहरी है जिए आपा हैपी सीटर दी गाल करिये ता तक्रीबन टाही चार लाक दा पहला हों दा उस तो बाद उन्हों ट्रैक्टर भी वड़ा जाई दा चलाउन वास्ते दिली दे मुखमंतरी एक हिंदे नजर आ रहे है कि जिड़ा वो नाड है उसना मकमल हल जिड़ा किता गया है बायो डीकंपोजर नादा जिड़ा द्वाई त्यार किती गई है जिस दा शिरका होगा खेदे विच जिस तो बाद जिड़ा नाड है वो बिलकुल विच्चे ख खेदे गाड़ जाओगा और एक साब दा खादा कम करूगा और एक पुसा इंसीडिट वलों जिड़ी ए द्वाई जिड़ी त्यार किती गई है और इस दा शिरकाव जिड़ा दिली दे कसाना ली फ्री पहली बार दिली सरकार वलों करवाया जा रहे है और अर्विन केजड तो वीद दे वेचे जड़ा नाड है वो जमीन दे वेचे बिलकुल गड़ जाओगा और देनाड मिक्स हो जाओगा मिटी दे नाड और उस तो बाद एक खाद दा कम करूगा तुसी भी सुनो अर्विन केजड़ी वाल ने इस बारे होर की की क्या है उसा इंस्टिट्यूट बचता है जिसको पराली कहते हैं उसे किसान आग लगा दिया करता था क्योंकि अगली फसल बोने के पहले समय कम होता था उसको साफ करना होता था खेत अब ये घोल जो है बायो डी कंपोजर इसको छिड़कने से 15 से 20 दिन के अंदर वो डंठल गल जाता है और वो एक तरह से खाद के रूप में परिवर्तित हो जाता है ये घोल बड़ा सस्ता सा है घोल के जो कॉंपोनेंट्स है वो घोल बनाना घोल छिड़कना सारा खर्चा मिला मिलू के हजार रुपे एकड़ से भी कम पड़ता है उसे भी काफी कम पड़ता है दिल्ली में ये सारा खर्चा दिल किसानों की मदद कर रही है ऐसे बाकी सरकारे भी अपने-पने किसानों की मदद करें पंजाब किसान पंजाब के किसानों की मदद करें हर्याना किसान हर्याना सरकार हर्याना के किसानों की मदद करें उत्तर प्रिदेश सरकार उत्तर प्रिदेश किसानों की मदद करे अब हमें पराली जलाने की जूरूरत नहीं है और केंदर सरकार की एजनसी के द्वारा यह जो थर्ड पार्टी ऑडिट किया गया है इसके बाद अब एर कॉलिटी कमिशन ने यह माना है कि यह सक्सेस्फुल है और मुझे पता चला कि पिछले दो-चार द इनके अंदर एर कॉलिटी कमिशन ने इस बाकी सभी सरकारों को अदेश दियें कि वो भी पूसा इंस्टिटूट द्वारा बनाये जा रहे इस घोल को इस्तिमाल करें ताकि पराली जलाने के समस्या से निजात पाई जा सके पराली जी समस्या कितने किते हल हुंदी नजर आ देश देविच इस दा जड़ा मुकंबल तौरते जड़ा यूज चावे और हर सरकारा इसनों जरूरी कर दें तांजो सरकारा ही करवां जड़ा उससे खर्चा होंदा हो भी कितने किते परशाशन अपने सिर्थे लेके और अपने वालों करवावे क्योंकि दिल्ली गवर्म तो या तो उसका कोई खरिदे या उसका हम क्या करें हमार पास कोई विकल्प नहीं था वो दवाई मारने के बाद में ये कबाड कमजोर हो गया जिसमें हमारी तीन से चार जुताई का अंतर आया है डीजल की किसान के लिए बचत भी हुई है ये पूरा गल जाता है जी तो इसको हम कैसे भी इसको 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 अपने जुताई भी बचती है डीजल भी बचता है मजदूरी मन पे छूकर निकल गई है कि हा ये अच्छी चीज है ये जो ना भी इसको देगी तो मोल इसको किसान लेके लगाएगा पर हाँ इतना है कि अगर जायज रेट में मिला तो हम तो इनको बागे निर्पकपुस्ट.com